Hello friends, welcome to healthy Sansaar. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि सोयाबीन डायबिटीज़ में लिया जाने वाला सबसे लोकप्रिय फूड आइटम हो गया। क्यों इसने सभी डायबिटीज़ पेशेंट को मजबूर कर दिया कि वे सभी सोयाबीन को अपने डाइट का प्रमुख पार्ट बना लिए? नॉन वेजिटेरियन फिर भी एग, चिकन, फिश खाकर बच जाएंगे, पर वेजिटेरियन का क्या होगा? मैंने डायबिटिक आटा बनाया जिसका ग्लाइसेमिक लोड थर्टी के अराउंड है। मैं चाहती तो सोयाबीन, बादाम, अलसी बीज, चना और कुछ सीड्स मिलाकर सेवन ग्लाइसेमिक लोड से भी कम का आटा बनाना आपको सिखा सकती थी, पर क्या वह आटा आपके खाने लायक रहता? नहीं, क्योंकि उसमें ओमेगा सिक्स और एमिनो एसिड्स की मात्रा हमारे डेली ज़रूरत से बहुत ज़्यादा हो जाता। सोयाबीन प्रोटीन का मुख्य सोर्स है, यह बच्चा बच्चा जानता है। सौ ग्राम सोयाबीन में छत्तीस ग्राम प्रोटीन होता है, बीस ग्राम फैटी एसिड्स होते हैं। सौ ग्राम सोयाबीन का ग्लाइसेमिक लोड होता है केवल पाँच। कंफर्म है कि यदि आप अपने डाइट का मुख्य हिस्सा सोयाबीन को बनाते हैं तो आपका डायबिटीज़ तीन महीने में नॉर्मल लेवल पर पहुंच जाएगा। बहुत से doctor, YouTube creator, diabetes educator सौ ग्राम तक सोयाबीन लेने की बात कहते हैं। उनके अनुसार सौ ग्राम सोयाबीन सेफ है। डायबिटीज़ में यह वरदान साबित हो, हो गया क्योंकि इसने तीन महीने में आपका H B A one C normal level पर ले आया। अब देखते हैं यह आपके जान का दुश्मन कैसे बन गया। इन तीन महीनों में आपने ओमेगा सिक्स कितना कंज्यूम किया? बीस ग्राम फैट का मेन पार्ट ओमेगा सिक्स है। इसमें ओमेगा सिक्स और ओमेगा थ्री का जो रेशियो है वह है सेवन is to one, जबकि हमारे शरीर को चाहिए फोर is to one. हमें जितना ज़रूरी था ओमेगा सिक्स उतना तो पच्चीस ग्राम सोयाबीन से मिल गया। पचहत्तर ग्राम सोयाबीन में बीन में मौजूद ओमेगा सिक्स एक्सेस हो गया। यह ओमेगा सिक्स ट्राइग्लिसराइड बढ़ाएगा, ब्लड क्लॉट का कारण बनेगा, इससे आर्थराइटिस यानी गठिया होगी। यह हमारे हार्ट के लिए बहुत खतरनाक साबित होगा। यह कैंसर सेल्स को भी ग्रोथ करने में पूरी भूमिका निभाएगा। यह तो रहा एक्सेस फैटी एसिड का नुकसान, लेकिन इससे भी बुरा इसमें मौजूद एमिनो एसिड का इफेक्ट होगा। सौ ग्राम सोयाबीन से छत्तीस ग्राम प्रोटीन मिल गया। अच्छा लग रहा है सुनकर। बीस तरह के एमिनो एसिड मिलकर कंप्लीट प्रोटीन बनाते हैं।
हर एमिनो एसिड की एक वैल्यू तय होती है कि इसी वैल्यू के अंदर हमें वह एमिनो एसिड लेनी है। कम हो जाए वैल्यू तो बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को नहीं मिलता, लेकिन जो एक रिकमेंडेड वैल्यू है हर एमिनो एसिड की, उससे ज़्यादा लेते हैं तो कई तरह के नुकसान देखने को मिलता है, जैसे पेट का अफरना, उल्टी, दस्त, पेट में दर्द। यदि रिकमेंडेड वैल्यू से ज़्यादा एमिनो एसिड लेते हैं तो गठिया रोग का यह सबसे बड़ा कारण होता है। ब्लड प्रेशर में एकदम अनहेल्दी तरीके से कमी दिखेगी। किडनी का डैमेज होना तय है। रेनल डिसफंक्शन का नाम सुना होगा। लीवर की टॉक्सिसिटी और हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम रेनल डिसफंक्शन का कारण बनते हैं। या एक तरह से किडनी फेलियर का फर्स्ट स्टेज होता है। इसे डाइट से ठीक किया जा सकता है। High level of amino acids gall bladder में पथरी का कारण भी बनता है या लीवर को टॉक्सिक करता है। कुछ एमिनो एसिड्स उनकी डेली रिकमेंडेड वैल्यू और 100 ग्राम सोयाबीन में मौजूद उस एमिनो एसिड की वैल्यू को मैं चार्ट के द्वारा आपको दिखाती हूँ। जैसे एक एमिनो एसिड है आर्जिनाइन एमिनो एसिड। 100 ग्राम सोयाबीन में मौजूद आर्जिनाइन की जो वैल्यू है वो है 8000 mg। इसकी डेली रिकमेंडेड वैल्यू है 8000 mg। सोयाबीन के अलावा जो हम और प्रोटीन पूरे दिन लेने वाले हैं उससे भी हमें आर्जिनाइन एमिनो एसिड मिलेगा, जैसे दाल, दही, पनीर, इन सभी में भी आर्जिनाइन मौजूद है। यानी हम डेली रिकमेंडेड वैल्यू से कहीं ज़्यादा आर्जिनाइन एमिनो एसिड लेने वाले हैं। हिस्टिडीन एमिनो एसिड 100 ग्राम सोयाबीन में 2700 mg histidine मौजूद है। हमें ज़रूरत होती है डेली 700 mg histidine की और हमें 100 ग्राम सोयाबीन से 4 गुना ज़्यादा हिस्टिडीन मिल गया। आइसोल्यूसिन एमिनो एसिड 100 ग्राम सोयाबीन में 4300 mg isoleucine amino acid है और हमें ज़रूरत होती है डेली 1400 mg की। जो सोयाबीन से मिला वह 3 गुना ज़्यादा है। वैलिन एमिनो एसिड 100 ग्राम सोयाबीन में 4500 mg valine amino acid है। हमें चाहिए daily 1820 mg। Lysine amino acid 100 gram soybean में पैंसठ सौ पैंसठ सौ एम जी लाइसिन है। हमें डेली चाहिए 2100 mg। यहाँ भी 3 गुना ज़्यादा लाइसिन एमिनो एसिड है।
इसी तरह पंद्रह और एमिनो एसिड हैं जिसकी रिकमेंडेड वैल्यू से कहीं ज़्यादा सोयाबीन में मौजूद है। जो रिकमेंडेड वैल्यू एमिनो एसिड की बताई गई है वह 70 केजी के व्यक्ति की है। स्क्रीन पर पर केजी एमिनो एसिड की क्या नीड है वह भी शो हो रहा है। सोयाबीन प्रोटीन का अच्छा सोर्स है। सोयाबीन सभी खा सकते हैं, पर डेली का इंटेक 25 ग्राम से कम रखिए। डायबिटीज़ रिवर्स होने में थोड़ा वक्त लग जाएगा, पर कई जानलेवा बीमारी से बच जाएंगे। 100 ग्राम सोयाबीन लेने से आपको और क्या नुकसान हो सकता है वो भी जान लेते हैं। थायराइड की समस्या बढ़ जाएगी। यह थायराइड हार्मोन को सप्रेस कर देता है। दूसरा नुकसान, यह ट्रिप्सिन एंजाइम को ब्लॉक कर देता है। इससे प्रोटीन का डाइजेशन सही तरीके से नहीं हो पाता। सोयाबीन में न्यूट्रिशन बहुत है तो फाइटेट भी बहुत है। इसे 10 से 15 घंटे के लिए नहीं रखा पानी में तो यह शरीर में जिंक, आयरन, कैल्शियम और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी कर देगा। सोयाबीन एस्ट्रोजन हार्मोन को बढ़ाता है और टेस्टोस्टेरोन का लेवल लो कर देता है। इससे आदमी में ब्रेस्ट टिश्यूज बढ़ने लगते हैं, जिस कारण मेल में भी ब्रेस्ट का डेवलपमेंट देखा जाता है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि एक दिन में केवल 25 ग्राम ही सोयाबीन लीजिए, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। आप डायबिटिक आटा और डायबिटिक राइस बनाने की मेथड वाली मेरी वीडियो देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उम्मीद है आपके लिए सोयाबीन वरदान साबित होगा। Thanks for watching.